Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम geranium plant के बारे में बात करते हैं। ये प्लांट अल्मोड़ा से पतिदेव दिसंबर में लाए थे। जब ये प्लांट लाए थे और ये जितना सुंदर था, आज भी उतना ही खूबसूरत है ये प्लांट। उसी तरह इसमें न्यू फ्लावरिंग हो रही है, न्यू ग्रोथ है। बाकी के सभी प्लांट सूख चुके हैं या फिर शायद डोरमेंसी पीरियड उनका चालू हो गया है। ये उस कंडीशन में भी सरवाइव करता रहा है प्लांट, जिस कंडीशन में बाकी सभी प्लांट सूख गए थे। मीन्स जब फॉगी टाइम चल रहा था, इन्हें सूरज की रोशनी बिल्कुल भी नहीं मिल रही थी, तो भी इसने सरवाइव किया और अच्छी फ्लावरिंग करके दिखाया है इसने। बहुत अच्छा प्लांट है। लेकिन ये सच है कि फ्लावर की जो बॉल अल्मोड़ा में बनते हुए देखी थी हमने, उतनी बढ़िया बॉल यहाँ नहीं बन पाई। फिर भी यहाँ भी सुंदर फ्लावर आए हैं, लेकिन वहाँ का एटमॉस्फेयर ही बिल्कुल अलग था। दिन भर खिली और साफ़ सुथरी धूप और कूल टेम्परेचर शायद प्लांट के लिए एकदम परफेक्ट रहता था। अच्छी फ्लावरिंग के लिए इसमें मैं घर की बनी हुई लिक्विड फर्टिलाइज़र डालती हूँ। कभी इसमें बनाना पील से बनी हुई लिक्विड फर्टिलाइज़र, कभी दाल चावल को वॉश करके उसके पानी को इन सभी प्लांट में डाल देती हूँ। लेकिन watering हमेशा मिट्टी को चेक करके ही देना चाहिए। जब भी ऊपर की लेयर सूख जाए watering कर दो। इसमें एन पी के की चार पाँच गोलियाँ भी महीने पंद्रह दिन में डालनी चाहिए और मही, लगभग महीने में एक बार वर्मी कंपोस्ट भी डाल देना चाहिए, ताकि ये इसी तरह हमेशा भर भर के फ्लावरिंग करता रहे। जब से सूरज की रोशनी इस प्लांट को मिलने लगी है, तब से इसकी ग्रोथ बहुत बढ़िया हो गई है। बहुत सारी नई ग्रोथ हो गई है, न्यू लीव्स निकल रही हैं, न्यू बर्ड्स बन रही हैं, काफ़ी सारी आई हैं। पहले का अकॉर्डिंग जब कोहरा हो रहा था और धूप नहीं मिल रहा था ना, तो ये बहुत डाउन था। बस हमेशा इस तरह के सूखे हुए जो भी फ्लावरिंग होके ख़त्म हो जाए, उस टहनी को काट देना चाहिए, इससे न्यू ग्रोथ होती है। जब से ये प्लांट नर्सरी से आया है, इसे मैंने इसी पॉट में रखा है। इसे वैसे ज़्यादा बड़े पॉट की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अब ऐसे थोड़ा साइज़ इसका थोड़ा सा बढ़ गया है, तो मुझे ऐसा लग रहा है मैं इसकी कटिंग किसी और पॉट में शिफ्ट कर देती हूँ। अभी तक हमने बात की एक अच्छे हेल्दी प्लांट के बारे में। अब हम बात करते हैं कोहरे की चपेट में आए हुए कुछ प्लांट, जो कि ये है डहेलिया है। इसमें बहुत सुंदर फ्लावर थे और चार पांच इसमें प्लांट लगे हुए थे, पूरा गुच्छा सा बना हुआ था और चारों तरफ फ्लावरिंग थी। ऐसा नहीं कि इसमें न्यू ग्रोथ नहीं हो रही, हो रही है और बडिंग भी बन रही है, लेकिन इसमें सारे प्लांट बाकी के तो सूख गए, एक प्लांट ये बचा है। ये सारे शायद कोहरे की चपेट में आ गए हैं, लेकिन ये खिल नहीं पाती, जो भी कलियां हैं खिल ही नहीं पाती हैं, ऐसे पिच पिच सी हो जाती है, गल जाती है। भगवान जाने क्या डालते थे ये नर्सरी वाले, इतने सुंदर फूल थे इसमें। अभी मैं कुछ कर ही नहीं पा रही, इतना इसमें बनाने पील फर्टिलाइज़र बना के डाला है, लेकिन ये कुछ हो ही नहीं रहा। एक ये है मुटेड़ा करके पड़ा हुआ है, ये येलो वाला है, जो इसमें येलो कलर के बटर कप थे ना, बट इसमें ये बडिंग भी बनी थी, लेकिन इत, इनको छूने पे ऐसे पिच पिच सा हो रहा है। एक वो देखो, दूसरी वाली तो एकदम मुरझाई हुई है। ये लास्ट फ्लावर था इस प्लांट का, इससे मुझे उम्मीदें थी कि ये फ्लावर खिलेगा, बट पता नहीं क्यों नहीं खिल पाया है ये। और बाकी तो सारी ख़राब हो गई हैं। वो तो जो बली कलियाँ ख़राब हो रही हैं वो तो अलग बात है, इनके लीव्स ही देखो इतने ज़्यादा डस्टी हो जाते हैं, ऐसे लगता है कोई फफूंद लग गई हो। शॉवर भी देती हूँ बट फिर भी समझ ही नहीं आता कैसे क्लीन करूँ इन्हें मैं। कोई नहीं, दुख तो होता है, लेकिन जब पुराने जाएंगे तभी तो नए प्लांट्स आएंगे। अब वैसे भी समर सीज़न आ गया है, कुछ ना कुछ तो नया फिर से ही लगाना पड़ेगा। बट मेरे geranium plant को आप लाइक कर देना, चैनल पर अगर न्यू है तो सब्सक्राइब कर देना, अपने फ्रेंड्स को शेयर करना। Thank you.